क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे बोल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है ड्रम स्टिक के द्वारा तैयार पराठे, जो स्वाद के साथ साथ सेहत का भी पूरा ध्यान रखता है। बहुत ही हेल्दी ये पराठा बन के तैयार होगा। इस समय सहजन का सीजन है, सीजन की कोई भी चीज़ हो आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए जो सामग्री इसको देख लेते हैं। आज का पराठा हम ड्रम स्टिक के द्वारा बना के तैयार करेंगे। इसको सहजन भी बोलते हैं और moringa भी बोलते हैं। जो भी आपको मिल जाए सहजन, उसी के द्वारा पराठे को बना के तैयार कर लीजिए। सबसे पहले हमने मार्केट से लाने के बाद इस सहजन को अच्छी तरह से तीन से चार पानी से धुल के साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद बाहरी छिकले को हम चाकू की सहायता से निकाल लेते हैं। जब आप इस तरह से सहजन को काटेंगे तो उसके बाद इसके बाहरी छिकला आराम से निकल जाता है। इसी प्रोसेस के द्वारा हमने पूरे सहजन को छील के तैयार कर लेना है। बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि सहजन को पहले अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लीजिए, उसके बाद ही इसको कट करके तैयार करिए। लगभग एक से डेढ़ इंच का टुकड़ा हमने काट के तैयार किया है। कटे हुए सहजन को टुकड़े को भी दोबारा से हमने दो पानी से धुल के साफ़ कर लिया। इस तरह देखिए ढाई सौ ग्राम सहजन को हमने काट के तैयार कर लिया। अब हमने एक प्रेशर कुकर ले लेना है और कुकर के अंदर पूरे सहजन के पीस को डाल देते हैं। अब इसके अंदर जितना हमने सहजन लिया था उतना ही पानी डाल देते हैं। लगभग ढाई सौ ग्राम के करीब इसके अंदर हमने पानी को डाल दिया। साथ ही साथ आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक को डाल दिया। अब इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा हल्दी पाउडर डाल दिया। इन सारी सामग्री को अच्छी तरह से मिला देते हैं और ढक्कन लगा के दो सीटी आने तक गैस पे इसको पका के तैयार कर लेते हैं। और इस तरह देखिए सहजन पक के तैयार हो गया है। जितना हमने सहजन लिया था उतना ही इसके अंदर हमने पानी को डाल के पकाया है। अब हमने एक कलछी ले लिया जिसके द्वारा इस सहजन को अच्छी तरह से पानी के अंदर मैश कर देते हैं, क्योंकि इस तरह आप अगर इसको मैश कर लेंगे तो जितना इसके अंदर का पल्प है सहजन के अंदर वो पानी के अंदर आ जाएगा। और मैश करने के बाद एक बड़ा सा बोल ले लेते हैं, उसके ऊपर एक छन्नी रख दी और पूरे सहजन को जो हमने मैश करके रखा पूरा इसके अंदर निकाल लेते हैं। एक हमने कलछी ले लिया और उसके द्वारा इसको मैश करते जाते जितना इसका पल्प है एक बोल के अंदर इकट्ठा कर लेते हैं। जब ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए तो उसी पानी को दोबारा से लेते हैं। इसको हमने इस तरह से मैश करके तैयार कर लिया। पूरा पल्प बोल के अंदर आ गया और जो इसका डंठल वाला हिस्सा है वो छन्नी के अंदर रह गया। इस तरह देखिए सहजन का पल्प तैयार हो गया। अब हमने एक थाली ले ली। थाली के अंदर एक कटोरी आटा ले लेते हैं। इसी के साथ साथ हमने चौथाई कटोरी चावल का आटा ले लिया। दोनों आटा मिला के लगभग 200 ग्राम के करीब ही आटा होगा। अब इसके अंदर हमने एक से डेढ़ टेबल स्पून सफ़ेद वाली तिल डाल दिया। अगर आपको इस पराठे में सहजन का स्वाद लेना है तो अलग से आप इसके अंदर ज़्यादा मसालों का उपयोग ना करिए। और इस तरह देखिए मिला के तैयार कर लिए। मिलाने के बाद इस सहजन के पानी को डालते जाते हैं और इस आटे को हमने गूँथ के तैयार कर लेना है। अगर आपके पास पानी ज़्यादा हो तो थोड़ा सा आटा इसके अंदर और मिला लीजिए। और इस तरह देखिए हमने आटे को अच्छी तरह से गूँथ के तैयार कर लिया। अब एक एक टेबल स्पून इसके अंदर डालते जाते हैं और इसको अच्छी तरह से मसल के तैयार कर लेते हैं। जितना बढ़िया आप आटे को गूँथ के तैयार करेंगे, paratha उतना ही टेस्टी बन के तैयार होगा। इसके अंदर बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले का उपयोग ना करिएगा, नहीं तो फिर सहजन का स्वाद आपको पता नहीं चलेगा। और इस तरह देखिए आटा गूँथ के तैयार हो गया। आटा हमने इतना ही सॉफ्ट गूँथ के तैयार करना है, बहुत ज़्यादा इसका आटा हमने हार्ड नहीं गूँथना है। अब इसमें से मीडियम साइज़ की हमने लोई को निकाल लिया। निकालने के बाद हथेली पर अच्छी तरह से इसको गोल कर लेते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर हमने सूखा आटा लगा लिया। लगाने के बाद इसको एक रोटी की तरह बना के तैयार कर लिया। इसके ऊपर थोड़ा सा हमने तेल लगा दिया। तेल लगाने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सूखा आटा डाल देते हैं। इसको दोनों साइड से मोड़ लेते हैं। इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल और थोड़ा सूखा आटा लगा लिया। ये paratha पूरी तरह से परतों वाला होता है और बहुत ही ज़्यादा ही खाने में टेस्टी लगता है।
फर्स्ट वाली वाली है जो तुमने सब काटी थी, ठीक है? लाल चिकन पहले डाली फर्स्ट काटी
अब इसको हमने थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसको बना के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए चौरस paratha बन गया।
बोले उसको
इसी तरह से हमने तिकोन paratha बना के तैयार कर लेते हैं। एक मीडियम साइज़ की हमने लोई ले ली और उसको गोल कर लेते हैं।
ज़्यादा ही स्पेशल होना चाहिए
गोल करने के बाद इसको बना लिया और थोड़ा सा तेल लगा के इसको तिकोना कर लेते हैं। और इस तरह देखिए तिकोना paratha बन के तैयार हो गया। गैस पे पहले हमने एक तवा रख दिया, तवा गर्म हो गया। इसके ऊपर सबसे पहले पराठे को डाल देते हैं। एक तरफ से paratha सेक गया है, इसको हमने पलट देना है और फिर इसके बाद इसके ऊपर आप तेल लगा लीजिए, घी लगा लीजिए, फिर बटर को लगा के सेक के तैयार कर लीजिए। ये paratha पूरी तरह से परतों वाला बनता है, इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। इसीलिए इसके अंदर हमने बहुत ज़्यादा मसाले का उपयोग नहीं किया है, एकदम सिंपल इसके अंदर सहजन का पूरा स्वाद आता है। और इस तरह देखिए एक तरफ से paratha सेक के इसको हमने पलट दिया, दूसरी तरफ से भी सेक के तैयार कर लेते हैं। पराठे को हमने प्लेट के अंदर निकाल लेना और इसके ऊपर तिकोने पराठे को डाल देते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी पराठों को भी हमने सेक के तैयार कर लेना है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने sehjan ka paratha बनाया तो आपको कैसा लगा। इस पराठे को आप किसी भी अचार, चटनी या फिर दही के साथ खाना पसंद करेंगे। और ये बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी paratha बन के तैयार हुआ। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। स्वाद के साथ साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखिए। हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।